Hello and welcome guys, स्वागत है आपका FANTASY DECENT CHALLENGER में। तो आज के इस वीडियो में हम लोग पौंडुचेरी मास्टर टी टेन की बात करेंगे, जो कि मैच होने वाला है पौंडुचेरी नॉर्थ इलेवन और पौंडुचेरी वेस्ट इलेवन के बीच में। तो चलिए दोनों ही टीम के प्लेयर पर एक बार नजर कर लेते हैं कि कौन से प्लेयर को हम लोग यहाँ से स्मॉल लीग में लेके जाएंगे, कौन से प्लेयर को हम लोग यहाँ से ग्रैंड लीग में पिक करेंगे, प्लस कौन सा प्लेयर हमारे लिए कप्तान वाइस कैप्टनशिप के लिए बेस्ट चॉइस रहेगा, उसके बारे में बात कर लेंगे। पिच रिपोर्ट देख लेते हैं एक बार, लास्ट में हमारी फैंटासी टीम भी देख लेते हैं कि कौन से प्लेयर को हमें लेके जाना है और कौन से प्लेयर को हम लोग यहाँ से ड्रॉप कर सकते हैं। सारी डिटेल्स इसी वीडियो में कवर करेंगे। तो चलिए फिर बिना किसी देरी के वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। तो बात करें इस मैच की, इससे पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि यूट्यूब चैनल को अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो सबसे पहले यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना है, क्योंकि ये टूर्नामेंट हम लोग पूरी कवर करेंगे। इसके साथ साथ यहाँ से आपको और भी कई सारे टूर्नामेंट्स के वीडियोस मिलने वाले हैं। जैसे मैं आपको बता दूं कि हम इसके साथ साथ यहाँ पर आईसीसी अरेबियन टी ट्वेंटी कवर करेंगे और इसके साथ साथ यहाँ से बांग्लादेश प्रीमियर लीग कवर करेंगे। तो इसके भी सारे अच्छे मैचेस के वीडियो आपको यहीं पर मिलेंगे। तो यूट्यूब चैनल को सबसे पहले सब्सक्राइब करना है, साथ ही में टेलीग्राम से जुड़िएगा, क्योंकि इस मैच की और आगे आने वाली सारे अच्छे मैचेस की फाइनल अपडेट और फाइनल मेरी स्मॉल लीग की ग्रैंड लीग की जो भी टीम रहेगी वो मैं आपको टेलीग्राम पे देने वाला हूँ। और टेलीग्राम से जुड़ने के लिए लिंक मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, आप लोग को उसी लिंक से telegram channel को ज्वाइन करना है। बात करते हैं इस मैच की, तो ये मैच दोपहर में दो बजकर तीस मिनट पर cricket association Puducherry C H M ground Puducherry में खेला जाएगा। जहां से पिच रिपोर्ट की बात करें तो न्यूट्रल और बैलेंस है। अभी देखो रन्स की बात की जाए तो यहाँ पर I think यहाँ पर आंकड़े इसके यहाँ पर I think मुझे नहीं लगता कि नब्बे से एक सौ दस, दस I think maximum score बन सकता है। आ, इसके अलावा यहाँ पर बात की जाए चेजिंग की, तो यहाँ पर ज़्यादातर पहले बैटिंग करने वाली टीम को एडवांटेज रहा था। अभी रिसेंटली यहाँ पर टी ट्वेंटी टूर्नामेंट खेली गई थी, तो वही बात है। बाकी आगे बात करते हैं हम लोग यहाँ पर पौंडुचेरी इलेवन की, जो कि एक मैच खेली और यहाँ पर जीत के आ रही है। ओपनिंग में यहाँ से वेल मुर्गन के और इनके साथ यहाँ पर सैजू टिटस टिटस ने ओपनिंग करवाया था। अभी देखो बात करें ओपनिंग की, तो टाइटस टाइटस वेरी इंपॉर्टेंट रहेगा, जो कि यहाँ पर बैटिंग के साथ साथ कई मैच के अंदर जैसे आपको ओवर्स करवाता हुआ भी दिखेगा। बैटिंग तकड़ी करवा लेता है, अगर पहले बैटिंग आती है तो इनको कप्तान वाइस कप्तान कर सकते हो। इसके साथ यहाँ से वेलग मुर्गन के, इनका बैटिंग ऑर्डर कोई फिक्स नहीं है। लास्ट मैच के ओपनिंग करवाया था, पिछली बार देख सकते हैं आप लोग, इन्होंने चार मैचेस खेली थी जिसमें से दो बार इनकी बैटिंग नहीं आई थी, हालांकि एक बार छब्बीस रन भी किए थे। विकेट कीपिंग सेक्शन से अगर कोई चॉइस ना मिले तो आप लोग इस प्लेयर को ले सकते हैं। आगे बात करते हैं हम लोग यहाँ पर माइकल देवास देवास सगयन की, जिन्होंने लास्ट मैच के अंदर एक रन किया। अभी देखो बात करें इस प्लेयर की, तो इनके ओवरऑल रिकॉर्ड्स अवेलेबल नहीं है और अवेलेबल है तो भी शायद मेरे ध्यान में अभी तक आए नहीं, और जब तक मुझे कोई प्लेयर कंफर्म नहीं होता तब तक मैं यहाँ पर कोई कोई भी डेटा शेयर नहीं करता हूँ। हालांकि एक चीज़ है, अभी रिसेंटली पौंडुचेरी टी टेन या टी ट्वेंटी करके एक टूर्नामेंट खेली गई थी, वहाँ पर ये भाई साहब एक मैच खेले थे जहाँ पर इन्होंने सत्रह रन किए थे, साथ में ओवर्स भी करवाई थी जहाँ पर इनको विकेट्स नहीं मिला था। लेफ्ट आर्म स्पिन गेंदबाज है, हालांकि लास्ट मैच के ओवर्स नहीं करवाया, लास्ट मैच के बैटिंग से एक ही रन किया। तो यहाँ पर देखो इस प्लेयर के ऊपर हम लोग यहाँ पर रिस्क ले सकते हैं, क्योंकि कहीं ना कहीं इनसे एक एक्सेप्टेशन है कि बैटिंग के साथ साथ यहाँ पर ओवर्स वगैरह भी करवा सकते हैं।
आगे बात करते हैं हम लोग यहाँ पर कार्तिक नारायण की, जो कि लास्ट मैच के अंदर पाँच रन की, ओवरऑल ग्यारह मैच के अंदर करीब सत्तर की एवरेज से एक सौ चौंतीस रन है, छः विकेट है। तो ये प्लेयर के ऊपर भी आप लोग रिस्क ले सकते हो, बॉलिंग वगैरह करवा सकते हैं, लेकिन लास्ट में पाँच ही रन किए। तो इन दोनों में से किसी एक ही प्लेयर को आपको लेना है, दोनों को हम लोग नहीं लेंगे। तो जो भी आप देखो स्टैट्स आपके पास है और मतलब एज एक्सेप्टेशन यहाँ पर परफॉर्मेंस भी मैंने इनके बारे में चर्चा की, तो आप लोग दोनों में से किसी एक को ले सकते हैं। बाकी Shashi Kumar S very important pick, कप्तान और वाइस कैप्टनशिप की बेस्ट पिक है। लास्ट मैच के अंदर बैटिंग नहीं आई, एक विकेट निकाला। अभी देखो यहाँ पर इनकी जब भी बैटिंग आएगी तब इस लेवल के परफॉर्मेंस की उम्मीद कर सकते हो। पिछली बार क्या हुआ था, शुरुआत की मैचेस के अंदर टी ट्वेंटी की बात करें तो शुरुआत की चार मैचेस के अंदर इनकी बैटिंग नहीं आई। इसके बाद देख सकते हो आप लोग यहाँ पर seventy four, forty five, ninety seven जैसे स्कोर किए थे। तो जहाँ जहाँ इनकी बैटिंग आई थी वहाँ वहाँ आप देख सकते हो स्कोर। तो वही बात है, एज अ प्लेयर के साथ कप्तान वाइस कैप्टन कर सकते हो। इसके साथ यहाँ पर गिलबर्ट है जो कि यहाँ पर पांचवें या छठे नंबर पर बैटिंग के लिए आ सकते हैं। हालांकि बैटिंग ऑर्डर इनका भी कोई कंफर्म नहीं है और ये बंदा भी आपके लिए कप्तान वाइस कैप्टनशिप की बेस्ट पिक है। तो ये दोनों प्लेयर है यहाँ पर शशि कुमार एस और गिलबर्ट है, जो कि दोनों यहाँ पर कंसिस्टेंट दिखेंगे, या तो बैटिंग से या बॉलिंग से आपको एडवांटेज जरूर देंगे। एज अ प्लेयर के साथ कप्तान और वाइस कैप्टनशिप के लिए इस टीम से सबसे बेहतर पिक यहाँ पर शशि कुमार एस और गिलबर्ट ए। बाकी टाइटस टाइटस को पहली बैटिंग आई तो कर सकते हो, क्योंकि ये बैटिंग तो करवाएंगे लेकिन ओवर्स नहीं करवाएंगे। हालांकि लास्ट मैच के अंदर इन दोनों प्लेयर की बैटिंग नहीं आई, लेकिन बैटिंग आने पर यहाँ से एक बड़ा एडवांटेज दे सकते हैं दोनों के दोनों। इसके अलावा ऐसे बात करते हैं जया जया गुरुनाथन वी, जिनका लास्ट मैच के अंदर दो ओवर्स की गेंदबाजी करने का मौका मिला, एक विकेट निकाला। ओवरऑल रिकॉर्ड्स इनके भी अवेलेबल नहीं है, तो ये आपके ऊपर डिपेंड करेगा। मैं अभी के लिए इनको होल्ड पे रखता हूँ। बाकी R Pashupati very important pick रहेंगे, इनको डेफिनेटली लेके जाना है। तीन विकेट निकाला लास्ट मैच के अंदर। इसके पहले एक टूर्नामेंट खेले थे जहां पर वो चार मैचेस खेले थे, जिसमें से दो बार इन्होंने तीन विकेट निकाली थी, तो यहाँ से इंपॉर्टेंस रहेंगे पशुपति। इसके साथ आगे बात करते हैं हम लोग यहाँ पर जय कुमार आर ओके ओके रहेंगे। पुरुषोत्तमन पुरुषोत्तमन की बात करें तो अगर बैटिंग से ऊपर आएंगे या फिर ओवर्स करवाएंगे तो इफेक्टेबल रह सकते हैं। बाकी अभी के लिए इनका इतना बड़ा रिस्क लेने की जरूरत नहीं है। मुरली का कोई कंफर्मेशन नहीं है, लास्ट मैच के अंदर भले ही दो विकेट निकाली लेकिन रेगुलर ओवर्स नहीं करवाता। देखो पिछली बार इन्होंने तीन मैचेस खेले जहां पर सिर्फ एक ही मैच के अंदर ओवर्स करवाया था, वहां पर वो विकेट लेस रहा था। बाकी बैटिंग से भी ठीक ठाक एडवांटेज दे सकते हैं। ओवरऑल सत्रह मैच के अंदर दस विकेट है। ये बंदा बहुत ज़्यादा रिस्की रहेगा, ट्राई कर सकते हैं। वैसे लास्ट मैच के अंदर दो विकेट निकाला था तो सेफ रहेगा। सुरेश कुमार को मैं सजेस्ट नहीं करता। बाकी बेंच में से कोई भी प्लेयर खेलता है तो इनके स्टैट्स अपडेट वगैरह टेलीग्राम में मिलेंगे, लेकिन यहाँ पर इंपॉर्टेंस आपके लिए रहेगा यहाँ पर पवादई सम एम अगर खेलता है तो यहाँ से आपकी टीम के अंदर होना चाहिए। आगे बात करते हैं हम लोग यहाँ पर पौंडुचेरी वेस्ट इलेवन की, जो कि एक मैच खेली और यहाँ पर जीत के आ रही है। ओपनिंग में यहाँ पर भारती एन और यहाँ पर इंद्र मोगने ने ओपनिंग करवाया। मोगने की बात की जाए तो ओवरऑल रिकॉर्ड इनके कहीं पर अवेलेबल नहीं है, तो इनको लेके जाना एक रिस्क है। अगर आप लोग चाहो तो ले सकते हैं, चाहो तो ड्रॉप कर सकते हैं। देखो डेटा कहीं पर भी अवेलेबल नहीं है, आगे कौन से नंबर पर बैटिंग करेंगे या फिर एक आ, मतलब एक अच्छा स्कोर कर सकते हैं नहीं कर सकते, इनके बारे में अभी के लिए कुछ कह नहीं सकते। आप लोग चाहो तो अपने अकॉर्डिंग रिस्क ले सकते हैं। भारतीयन की बात करते हैं जो कि लास्ट में गेंद जीरो पे आउट हुए। ओवरऑल सात मैच के अंदर करीब तेईस की वजह से एक सौ उनचालीस रन है, आठ विकेट है, ओवर्स भी करवा सकता है। तो इन दोनों में से किसी एक को एक पर रिस्क ले सकते हैं, लेकिन वहाँ पर मेरा सजेशन रहेगा अगर आप लोग चाहो तो यहाँ पर भारती एन को ले सकते हैं।
आगे बात करते हैं हम लोग यहाँ पर राजा कुमार रैन की, जिन्होंने लास्ट मैच में पच्चीस रन किए थे। राइट हैंडेड बैटिंग के साथ साथ राइट आर्म मीडियम फास्ट गेंदबाज। बाकी ओवर्स वगैरह करवा सकते हैं, क्योंकि पिछली टूर्नामेंट के अंदर एक मैच खेली थी जहाँ पर ओवर्स करवाई थी। शिवरमन पी, इनका भी ओवरऑल रिकॉर्ड्स नहीं है, लेकिन लास्ट मैच के अंदर बंदे ने चौथे नंबर पर बैटिंग की, दो ओवर्स की गेंदबाजी करवाई। तो कहीं ना कहीं ऊपर चार की बात की जाए तो इसमें सबसे सेफ यहाँ पर शिव शिवरमन पी रहेंगे, जो कि यहाँ पर बैटिंग से चौथे नंबर पर और साथ में यहाँ पर ओवर्स करवा रहे हैं। आगे बात करते हैं हम लोग यहाँ पर जय कुमार वी की, जिन्होंने लास्ट मैच में सत्रह रन किए, साथ में दो ओवर्स की गेंदबाजी करते हुए विकेट लेस रहे। लेकिन ये इंपॉर्टेंस जरूर रहेगा, क्योंकि इनसे हमें इस लेवल के परफॉर्मेंस की उम्मीद रहेगी। हालांकि बैटिंग भी अच्छी करवा लेता है, आप देख सकते हैं तैंतीस चालीस और बाकी विकेट्स आप देख सकते हैं यहाँ पर एक दो विकेट निकाल सकता है हर मैच के अंदर। राजेश यहाँ पर बैटिंग से ऊपर आ सकते हैं, लेकिन अभी के लिए इतना बड़ा रिस्क लेने की जरूरत नहीं है। इस टीम से अगर कोई कप्तान वाइस कैप्टनशिप की चॉइस बनेगा तो ये आपके लिए दो चॉइस है यहाँ पर, जया कुमार वी और इसके साथ यहाँ पर राजू कन्नू वी. इन दोनों में से किसी एक को आप लोग चाहो तो कप्तान वाइस कैप्टन कर सकते हो इस टीम से। अथी अनीथा राज की बात करें तो इनके भी ओवरऑल रिकॉर्ड्स नहीं, लेकिन एक विकेट इनको मिला। अभी देखो अनीथा राज ने एक विकेट निकाला था लास्ट मैच के अंदर और सामने वाली टीम से यहाँ पर जया गुरुनाथन ने एक विकेट निकाला था। तो इन दोनों के ओवरऑल रिकॉर्ड्स अवेलेबल नहीं है, तो चाहो तो इन दोनों में किसी एक को ले सकते हैं। बाकी यहाँ से बात करते हैं ऊपर नदराज नदराज जाने ए, जिन्होंने लास्ट मैच के अंदर ओवर्स नहीं करवाया। अभी देखो पिछला टी ट्वेंटी टूर्नामेंट इनका कैसा गया है, तो I think अगली मैच के अंदर ओवर्स करवा सकता है। इस मैच के लिए मैं यहाँ पर नदर नदर नादराज जाने ए को मैं लेने वाला हूँ, आप लोग चाहो तो इनको ड्रॉप कर सकते हैं। बाकी यहाँ पर Santosh Kumar D last match के अंदर दो ओवर्स की गेंदबाजी करते हुए विकेट ले रहे, इनके ऊपर भी रिस्क लेना चाहो तो ले सकते हैं। हालांकि पिछली टूर्नामेंट इतनी अच्छी नहीं रही थी, तो यहाँ पर क्या हुआ था ना, देखो पिछली बार की बात की जाए तो कंसिस्टेंट ओवर यहाँ पर संतोष कुमार ने नहीं करवाई थी, यहाँ पर इन्होंने करवाई। यहाँ पर लास्ट मैच के अंदर इन्होंने ओवर्स नहीं करवाया पर नदल जाने ए ने, लेकिन ये रेगुलर ओवर्स करवा सकते हैं, तो मैं यहाँ पर इनको लेने वाला हूँ। बाकी बेंच में से कोई भी प्लेयर खेलेगा तो इनके स्टैट्स अपडेट वगैरह टेलीग्राम में दिए जाएंगे, टेलीग्राम से जुड़े रहेगा, लिंक नीचे लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में, उसी लिंक से ज्वाइन करने के लिए। देख लेते हैं हमारी डेमो फैंटेसी टीम कौन सी हो सकती है, कौन से प्लेयर को लेकर जाना और कौन से प्लेयर को हम लोग ऐसे ड्रॉप कर सकते हैं। तो विकेट कीपिंग सेक्शन से वेलम मुर्गन के को ले रहे हैं, बाकी जय कुमार आर या फिर सन मुगम को आप लोग ले सकते हैं, लेकिन सन मुगम की तो लास्ट मैच के अंदर बैटिंग नहीं आई थी, चाहो तो आप लोग यहाँ पर जय कुमार आर को ले सकते हैं। बैटिंग सेक्शन में यहाँ पर एस टाइटस, इनके साथ यहाँ पर एम देवास देवासगयम इनको लिया है मैंने। बाकी यहाँ पर कोई बड़ा रिस्क लेने की ज़रूरत नहीं है। यहाँ से आ, ये जो प्लेयर यहाँ पर इंद्र मोगेन, इनके ऊपर रिस्क लेना चाहो तो ले सकते हैं, क्योंकि इस बंदे ने लास्ट मैच के अंदर ओपनिंग करवाया था, तो इनको लेना चाहते हो तो ले सकते हैं, बाकी कोई बड़ा रिस्क लेने की जरूरत नहीं है। ऑलराउंडर सेक्शन में यहाँ पर शिवरमन पी, इनके साथ यहाँ पर जय कुमार वी और इनके साथ यहाँ पर वी जय गुरुनाथन हमारी टीम के अंदर रहेंगे। बाकी बात करें यहाँ पर बॉलिंग सेक्शन की, तो बॉलिंग सेक्शन से यहाँ से आर पशुपति, इनके साथ यहाँ पर नदर जाने ए, इनके साथ शशि कुमार एस, गिलबर्ट ए, जो कि लास्ट मैच के अंदर सब्सटीट्यूट में खेले थे, लेकिन एक्सेप्टेशन है कि इस मैच के लिए यहाँ पर लाइनअप में हो सकते हैं। बाकी यहाँ पर आर कन्नू वी, तो यहाँ पर देखो हमारे लिए सबसे बड़ा पंट यहाँ पर नदर जाने ए है। अभी नदर जाने और ऊपर वाला जाने कि अगली मैच के अंदर ओवर्स करवाएगा या नहीं करवाएगा। आ, लेकिन आ, मुझे एक्सेप्टेशन है कि अगली मैच के अंदर ओवर्स करवाएगा। तो मैंने एक बड़ा रिस्क लिया है। आप लोग अगर इनको नहीं लेना चाहते तो इसकी इसकी जगह पर किसी और प्लेयर को ले सकते हैं। टीम की बात करते हैं तो टीम कुछ इस तरह से रहेगी। कप्तान हमारे रहेंगे यहाँ पर शशि कुमार एस, वाइस कैप्टन यहाँ पर गिलबर्ट ए रहने वाले हैं। इसके साथ पब्लिक की चॉइस की बात करते हैं जैसे शिवरमन पी, जो कि करीब कितने परसेंट लोगों के कप्तान है ये आपको दिखा देता हूँ मैं यहाँ पर। फिफ्टी नाइन परसेंटेज के करीब यहाँ पर कप्तान है। तो आप लोग सेफ जाना चाहते हो तो इनको कप्तान वाइस कैप्टन कर सकते हो। बाकी मेरी टीम को जिस तरह से रहेगी इसमें कुछ बदलाव वगैरह हो सकते हैं। फाइनल जो भी टीम रहेगी वो टेलीग्राम में देंगे आपको। टेलीग्राम से जुड़िएगा, लिंक मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, उसी लिंक से टेलीग्राम पर ज्वाइन करना है। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक शेयर और कमेंट कर दीजिएगा। बाकी मिलते हैं हम लोग अगले वीडियो में, तब तक आप लोग पूरा वीडियो देखते रहो, अच्छे से एनालिसिस करो, अच्छी टीम बनाओ, अच्छी विनिंग करते रहो। हम लोग मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय, धन्यवाद, जय हिंद, जय भारत।